भारत के खुल राज्यों पर सतर लाख करोड का कर्ज है और एक लाख करोड का कर्ज है। करोड का कर्ज आंध्रा तिलंगाना पे तिन तिन लाग करोड का कर्ज पंजाब पे तिन लाग करोड का कर्ज चोटा सा दिल्ली है इसके उपर भी पचास जार करोड का कर्ज है कि कुल सतर लाग करोड का कर्ज है इसके बावजूत पॉलिटिकल पार्टियां चुनाओ के पहल मुफ्त खौरी का Circuit कहती है एक political party कहती है कि हम आप को मंगल सूतर देंगे दूसरी political party कहती हम तो चैनी देंगे हम तो एंचे स्कूटी देंगे सौथी political party कहती हम तो कैस भी देंगे वह su पैसा कहा है कुछ नहीं पता अगर मेरे जेब में 100 रुपए नहीं है और मैं 500 रुपए का समान खरीदने का वादा करूं तो इसका मतलब कुछ नहीं कुछ तो गलत करना पड़ेगा ना इसलिए इस मुफ्थ खोरी को रोकने के लिए मैंने सुप्रीम कोट में पी आयल फाइल किया इस साल जन्वरी 2022 में मैंने पी आयल फाइल किया सुप्रीम कोट ने इस मामले को बहुत गंभीर माना और गंभीर मानने मानते हुए एलक्षन कमीशन और सेंटर गवर्मेंट को नोटिस जारी किया कि छे महीने बीच चुके हैं बलकि साथ महीने बीच गये 25 जन्वरी क को सुप्रीम कोट ने नोटिस जरी किया था आज तक सेंटर गवर्मेंट का जवाब नहीं आया एलक्षन कमीशन का जवाब आया उसने अपना हाथ खड़े कर दिये एलक्षन कमीशन कह रहा है कि हम तो यह जो मुफ्तखोर इसको रोक नहीं सकते हमारे पास कारून बनाने का अधिकार नहीं है सेंटर गवर्मेंट का भी जवाब नहीं आया आज यह मैटर सुप्रिम कोट में लगा हुआ था मैंने सुप्रिम कोट से कहा कि एलक्षन कमीशन जुट बोल रहा है एलक्षन कमीशन के पास मुफ्तखोरी रोकने की पावर है पॉलिटिकल पार्टियों को सिंबल एलक्षन कमीशन देता है तो यह समान नसी बात है कि जो व्यक्ति कुछ देता है उसके पास लेने की भी पावर होती है एलक्षन सिंबल पार्टियों को एलक्षन सिंबल एलक्षन कमीशन देता है इसलिए उस सिंबल वापस ले सकता है किस पॉलिटिकल पार्टि को स की जो माननेता है वो भी election commission रद्ध कर सकता है political parties के 지book कोई Demo को भी election commission सीज़कर सकता है लोगों के चुनाव लडने पर rocky कर सकता है यह power है उसके पास लेकिन उपनी power usage नहीं करना चाहता दूसरी तरफ Centre Government में कई बार यह बात होती है कि ये मुश्वरी ठीक नहीं है लेकिन कानुन सेंटर गॉअर्मिंट नास तक नहीं बनाया इसके पहले सुप्रेम कोट बार ऐस्में कहा था कि मुफवरी रोकने के लिएये आनून मनाई और एलोक्सिंट को कहा थे फ्र आइब लाइन ज़रूरी है, सुप्रिम कोट कर डाक्स ज़रूरी है। पॉलिटिकल पार्टी वादा करती है यह पैसा कहां से लाता क्या पॉलिटिकल पार्टी अपने घर से पैसा लाती है क्या कोई नेता अपने घर से पैसा लाता है या पॉलिटिकल पार्टी अपने चंदे में से यह काम करती है पैसा किसका टैक्स पेर का टैक्स पेर से पूछ पाइसा टैक्सपेयर का मालिक बन के बैठे हैं पॉलिटिकल पार्टिय जो मन करते वादा कर देती है और यह भी नहीं देख रही कि देज की कंडीशन क्या है सतर लाग करोड का करजा है अगर हमने इसको नहीं रोका यही बात मैंने सुप्रिम कोट से कही आज कि अगर हमने मुफ्त खोरी को नहीं रोका यह जो मुफ्त में रेवडी बाटी जारी इसको नहीं रोका भारत का हालत वही होगा जो स्री लंका की आज हालत हो रखी स्री लंका में भी मुफ्त खोरी पे लगाम नहीं लगाया गया स्री लंका में रेवडिया जो बाटी गई थी मुफ्त में पोलिटिकल पार्टियों ने बाटा उसको नहीं रोका गया अच श्री लंका बेहाल है सो रूपए किलो चीनी मिल रही है सो रूपए का एक लड़ू मिल रहा है वहाँ पर ये सिचुएशन आगे इतनी मेहंगाई हो गई पूरी तरह से बैंकरफ्ट हो चुका है स्री लंगा पूरी इकोणामी बर्बाद हो चुकी है कोई स्री लंका को कूछ कों उधार देने के लिए ठाइघ के एक किए कब तक वर्डबैंक Aujourd कभ तक अमेरिकाcionता रहे गे कब तक लोग बाहर सुधार देंगे कि लोगों दोगों को उधार देना बंकर दिया लॉया लहका बरबाद हो गया करेदे लंका यह आलत कशी बहुत को खेहें छोई तो रच माल região को से मैं यह निवे दन खिया यह बहुत गंभीर मामला है और Supreme Court ने भी कहा कि बहुत गंभीर मामला है, Election Commission Supreme Court ने पूछा, आप बताईए, ये मामला, आप इसको serious मामला मानते हैं, Election Commission ने बोला है मामला बहुत serious है, फिर Supreme Court ने बोला, जब मामला serious है, आप इसमे कुछ करते हैं क्यों नहीं, फिर अपने हाथ की उखड़े कर रहे हैं। Center Government Advocate से पूछा भई, ये मामला आप इसको serious मानते हैं, Center Government Advocate ने भी बोला हां मामला बहुत serious है, फिर Supreme Court ने बोला, अगर मामला serious है, छे महीने हो गए, नोटिस जारी किये, आप जवाब क्यों नहीं देखिल कर रहे हैं। मेरे matter के बाद कपिल सिब्ब साब का matter था, कपिल सिब्ब साब ये कोट में बैठे हुए थे। चीफ जश्टेशन सिब्ब साब उठाया, बोले हां भी बताईए आप सिब्ब साथ, आप तो पार्लेमेंटेरियन हैं, ये मामला serious है की नहीं है, सिब्ब साब बोले हां मामला बहुत serious है, चीफ जश्टेशन ने बोला अच्छा फिर आपकी क्या रहा है, बोला जी finance commission की भी इसमें opinion होनी चाहिए, उन्होंने बोला finance commission भी इसको कुछ कर सकता है, तो अब एक सब्ता बात दुबारा सुनवाई होगी, और election commission को फिर से आके बताना है कि वो क्या-क्या steps लेने वाले है इस मुफ्तखोरी को रोकने के लिए, सेंटर गवर्मेंट को बताना है कि क्या-क्या इसमें कानून बनाने वाले हैं मुफ्तखोरी को रोकने के लिए, अभी हमने यह भी मांग किया कि इसको ला-कमिशन की भी opinion ले लिया जाए, तो election commission, finance commission, ला-कमिशन, नितियायोग, कानू मंत्राले, वित मंत्राले, सबकी opinion के बाद एक इस पर ढाचा आएगा, नहीं आया, तो पंजाब में जो काम आबाद भी party ने किया, आपको पता है, पंजाब के उपर तीन लाग करोड से जड़ा का करजा है, टोटल पंजाब की population तीन करोड के असपास है, और तीन लाग करो करजा है, अब खुद ही आप कल्पना कर लिजे, कोई ऐसा दिल्ली का छोटा बच्चा भी नहीं इसके उपर करजा नहीं, यूपी की पापुलेशन 25 करोड है, 6 लाग करोड का करजा है, मध्यप्रदेश के उपर भी करजा, ऐसा भारत में कोई स्टेट नहीं जिसके उपर 10 करजा नहीं है, जाना तर राज्यों पे तो, भाई हमारे देश में आप समझो न, 70 लाग करोड का करजा है, चाए वो बिहार हो या बंगाल हो या यूपी हो या आपका जारखंड हो, 36 गड़ो, सारी राज्यों पे करजा है, लेकिन पॉलिटिकल पालिटियां ये जनता को बताई नहीं रही है, वो मुफ्त की रिवडी बांट रही है, लेकिन ये नहीं बता रही है, ये रिवडी जो हम आपको खिला रहे है, ये हम उधार लेके खिला रहे है, भाई उधार लेके घी पीने से अच्छा, उधार लेके अच्छे कपड़े पहनने से अच्छा है, भ टेन बनाने के लिए प्लेन बनाने के लिए एरपोर्ट बनाने के लिए सब चीज के लिए बाहर से पैसा ले रहे हैं और यहां पर मुथ खोरी को बढ़ा भी रहें चुनाओ जीतना है चुनाओ जीत के क्या करना भ्रष्टाचार करना 70 लाग करोड का करजा है, 70 लाग करोड का बजट है, इस बजट का 20% हर साल घुस खोरी, कमीशन खोरी-दलाली में जा रहे है, आपने देखा होगा अभी बंगाल में, बिहार में किस तरीके से, बंगाल के उपर भी 4 लाग करजा है, और मंत्री 20-20 करोड अपनी महिला मित्रों उसके घर में मिला है वी बगवाई देने टोटल कितना और पैसा हुआ विसकाट तो कैस्स मिला अभी पता नहीं कितनी पेटोल पंप होगी कितनी और उनके फैक्ट्रियां होगी और क्या-क्या उनके पास और प्रापर्टी में लगा होगा हो सकता कोई इस देश के नेता जो देश खुद बदहाल है जो देश खुद इसमें फटेहाल है जो देश खुद कर्ज में डूबा हुआ है सारे राज्यकर्ज में डूबे हुए लेकिन नेता सत्ता की खातिर लगातार मुफ्तखोरी बढ़ा रहा हैं और सत्ता क्यों चाहिएं सेवा करने के लिए नहीं चाहिए सद्ता चाहिए और लूटने के लिए और ज्यादा जो है जो करज ले कर आ रहे हैं उसको बी और लूट कर द हillä में रखने के लिए sano came डिली देर शराब के ठेके में क्या कहानी होए अधिक शेयर करिए ज्यादा से ज्यादा लोगों को टैक करके ट्वीट करिए अपने सांसद और विधायक से पूछिए कि आपके